छह जगह स्थानों पर गोलीबारी हुई है। आप ये देखिए कि कुछ लोग कांग्रेस के नेता कहते हैं कि हम भी हिंदू हैं। मैं सोचता हूं उनको अपना चेहरा, सही चेहरा जनता के बीच में, असली चेहरा साढ़े चार वर्षों में लोगों ने देख लिया है। क्या कारण है? भारतीय जनता पार्टी की सरकार छत्तीस कौम के लोगों के लिए काम करती है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री ने हमेशा कहा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। आप लेकिन कहीं कहीं तुष्टिकरण का इतना प्रभाव राजस्थान में दिखता है कि आज मुहर्रम के त्योहार पर जुलूस निकल सकता है, लेकिन हिंदू त्योहार पर कोई डीजे बजता है, जुलूस निकलता है तो उसको रोक दिया जाता है। मंदिरों को तोड़ दिया जाता है, भगवा पताका पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है, श्री राम का नारे लगाने वाले के ऊपर एफ I R लग जाती है। एक त्योहार पर चौबीस घंटे बिजली, दूसरे त्योहार की चिंता नहीं। तो ये असली चेहरा, ये तुष्टिकरण नहीं सहेगा राजस्थान। आज पिछले कुछ दिनों से आप लोगों ने राजस्थान में हो रही घटनाओं का आप लोगों के माध्यम से ही पूरी प्रदेश की जनता इस राजस्थान की सरकार से पूछना चाहती है कि इतनी पंगु सरकार पहले राजस्थान की जनता ने कभी देखी नहीं। हमने आज देखा कि कुछ योजनाओं का शिलान्यास हो रहा है। होना यह चाहिए था, अगर आप ईमानदारी से और जनता के प्रति जवाबदेहिता से के साथ काम करते तो शायद उन योजनाओं का शिलान्यास नहीं, उद्घाटन का समय था। अब तो आपकी विदाई का समय है। किन योजनाओं का आप शिलान्यास कर रहे हो? आप लॉलीपॉप बांटना चाहते हैं, ये आपने पहले भी किया था और उसका परिणाम आपने भुगता है। आपने साढ़े चार वर्ष राजस्थान के विकास को अवरुद्ध किया, उसके जिम्मेदार कोई है तो ये कांग्रेस की सरकार है। आपने हजारों किसानों को आत्महत्या के लिए मजबूर, सैकड़ों किसानों को आत्महत्या के लिए मजबूर किया और हजारों किसानों की जमीन नीलाम होने की कगार पर है, तो उसके जिम्मेदार राजस्थान की सरकार है। और ये भारतीय जनता पार्टी के मंच से हम सब लोग कहते हैं, अगर एक भी किसान की जमीन नीलाम हुई तो इतनी बद्दुआ लगेगी कि आप जिंदगी में कभी उठ नहीं पाओगे। किसी भी किसान की, युवाओं की, जनता की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करना सत्ता प्राप्ति के लिए वो ठीक नहीं है। आप अगर जिस बात का वादा कर सकते हो तो उसी बात को वादे में अपने मैनिफेस्टो में लेना चाहिए। आपकी इस वादा करने के कारण कितने लाखों लोगों के भावनाओं के साथ खिलवाड़ा किया, उनकी बद्दुआएं आपको ठीक से रहने नहीं देगी। मैं आपके बीच में बस इतना ही कहना चाहता हूं कि इस कैंपेन में पूरे प्रदेश भर से आम जन यहां पहुंचेंगे और इस सरकार को हमेशा हमेशा के लिए विदाई देने के लिए कल एकत्र होंगे। पार्टी का एक शांतिपूर्ण प्रदर्शन होगा और जैसा कि आप लोगों ने देखा है कि महिला मोर्चा का हो, युवा मोर्चा का हो, जिस प्रकार से सरकार ने लाठियां भांजी है, हम लाठी भी खाने को तैयार हैं, गोली भी खाने को तैयार हैं, लेकिन राजस्थान में यह अन्याय और अत्याचार भारतीय जनता पार्टी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। आपने यह भी देखा है कि पिछले दिनों एक लाल डायरी का किस्सा पूरा प्रदेश, दुष्कर्म की घटनाओं पर, महिला अत्याचार की घटना पर कोई मंत्री आपको अपना आईना दिखाता है तो उसको रातों रात हटा देते हो, और कोई कहता है कि मर्दों का प्रदेश है उसको गले लगा देते हो। तो ये महिलाओं के सम्मान में आपका दोहरा चरित्र राजस्थान की जनता देख रही है। आपके मंत्रालय में, आपके परिवार के कुनबे के लोग, जनप्रतिनिधि कोई दुष्कर्म, कोई अपहरण, कोई गोलीबारी से करके आपके साथ टिका हुआ है, कोई महिला जनप्रतिनिधि कहती है कि मैं खुद सुरक्षित नहीं हूं, तो ये राजस्थान की सुरक्षा आपके हाथों नहीं हो सकती। इसलिए नहीं सहेगा राजस्थान। एक तारीख को एक ऐतिहासिक प्रदर्शन इस रात जयपुर की धरा पर होगा और मैं इतना जरूर कहूंगा कि सरकार की हकीकत को और सरकार की पारदर्शिता को, सरकार ने जिस प्रकार से भ्रष्टाचार पिछले साढ़े चार वर्षों में किया है, इसको अपना आईना दिखाने का काम आप लोगों ने भी प्रमुखता से किया है। तो निश्चित रूप से हम सब लोग आप सब लोगों के सहयोग की भी अपेक्षा करते हैं कि इस महाभ्रष्ट सरकार को, किसान विरोधी सरकार को, महिला विरोधी सरकार को, युवा विरोधी सरकार को, दलित विरोधी सरकार को, आदिवासी विरोधी सरकार को, गरीब विरोधी सरकार को अपना आईना दिखाने के लिए निश्चित रूप से आप सब लोगों का सहयोग मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं हमारे नेता प्रतिपक्ष माननीय राजेंद्र सिंह जी से आग्रह करूंगा वो अपनी बात रखें।